हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे कि how to find support and resistance. Chart के ऊपर सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे ढूंढें, किस तरीके से हमको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस मिल सकता है, किस तरह से हमको ड्रॉ करना है, आज के इस वीडियो में डिटेल में देखेंगे। तो सबसे पहला स्टेप्स ये है कि आपको ट्रेडिंग व्यू का चार्ट इस्तेमाल करना, जो कि सबसे बेस्ट और स्मूथ चलता है। तो इस तरह से हमने इसको ओपन कर लिया सिंपल सा। अब सबसे पहले आप इस तरह से आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे बड़े पिक्चर में आप देखेंगे तो आपको इस तरह से प्राइस एक रेंज में दिखता हुआ आपको मिल रहा होगा। अब यहाँ पे इस रेंज में दिख रहा है तो हमको यहाँ पे जोन मार्किंग करना पड़ेगा, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस निकालना पड़ेगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ध्यान ये देना है कि मल्टीपल जो टच जहाँ पे होता है, जैसे कि यहाँ पे एक टच हो रहा है, यहाँ टच हो रहा है, यहाँ पे टच हो रहा है, तो इसको बोलते हैं मल्टीपल टच। मतलब एक से दो से ज़्यादा टचेस अगर है तो वो सपोर्ट ज़्यादा अच्छे से यहाँ पे रहेगा और उसको हम सपोर्ट एज अ कंसिडर कर सकते हैं, वहाँ पे मार्केट रिस्पेक्ट करेगा। अब यहाँ पे बात करते हैं कि जैसे कि यहाँ पे हमने मार्क किया है तो अगर कुछ लोग मिस्टेक्स क्या करते हैं, गलती, वो मैं आपको बताता हूँ। मिस्टेक्स ये करेंगे कि कैंडल यहाँ पे शुरू हुआ है, यहाँ से, ये देखिए यहाँ से शुरू हुआ है, तो कुछ लोग इस तरह से यहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस को मार्क करेंगे, ये देखिए कुछ इस तरह से, ठीक है, जो कि मुझे लगता है कि एक मिस्टेक से इस तरह से आपको नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ से मार्केट अच्छा गया, ये ठीक है, यहाँ से भी अच्छा गया, ठीक है। अब यहाँ पे हल्का सा रह गया और भी यहीं से ऊपर रह गया। वैसे ये पूरी तरह से गलत नहीं, वैसे ये पूरी तरह से गलत भी नहीं है और पूरी तरह से सही भी नहीं है, लेकिन इसको और अच्छे से कंफर्मेशंस के साथ आप कैसे ड्रॉ कर पाओगे, जब आपका जब लाइव मार्केट में यहाँ पे आपको पता चलेगा। अब फॉर एग्जांपल आपने ये इतने दिनों का चार्ट आपने देखा और सपोर्ट और रेजिस्टेंस आपने मार्क करना शुरू कर दिया। अब जब आपका ये लाइन यहाँ पे ड्रॉ हुआ है तो यहाँ पे उसको कोई भी रिस्पेक्ट ही नहीं मिला है। क्यों रिस्पेक्ट नहीं मिला है? क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा आपने गलत जो है मार्क कर दिया है। तो इसको कैसे एडजस्ट कर सकते हैं, यहाँ पे आपको देख रहे देख रहे होंगे कि यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनते हुए दिख रहा है। तो इसको अगर इस तरह से थोड़ा बहुत अगर एडजस्ट आप ऊपर लेके जाएंगे तो इसमें दो तीन चीज़ आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले तो ये मल्टीपल टचेस, एक टचेस यहाँ हो गया, यहाँ हो गया, यहाँ हो गया, और फिर नेक्स्ट टाइम आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे भी इसको मार्केट रिस्पेक्ट कर रहा है, मतलब ये है कि यहाँ पे अच्छा लेबल्स निकल के आता है। तो इस तरह से हमें कोई भी लेबल्स की जो कंफर्मेशन है वो आप ले सकते हैं। अब सेम उसी तरह से यहाँ पे ऊपर साइड भी है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर कुछ इस तरह से रहेगा तो कुछ लोग क्या करेंगे, ऐसे मार्क कर देंगे। अब ऐसे मार्क करने से प्रॉब्लम ये हुआ है कि यहाँ पे ये भी टच नहीं हुआ है, ये भी टच नहीं हुआ है और यहाँ पे ये भी छूट गया है। तो कम से कम एक बार आपको क्या करना है कि इस तरह से सिंपल आपको एडजस्ट करके देख लेना है कि यहाँ पे अगर और लाइन टच हो रहा है या फिर नहीं टच हो रहा है, ज़बरदस्ती टच करने की ज़रूरत नहीं करना है। अब मान लीजिए यहाँ पे भी टच हो गया, यहाँ भी टच हो गया, यहाँ पे भी टच हो गया, तो अब ये ज़्यादा वैलिड मुझे लग रहा है। तो इस तरह से आपको कंफर्मेशंस के साथ मिला मिला के आपको इस तरह से जोन मार्किंग करना है। और भी मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए एक सिंगल चार्ट ही है। अब सिंगल चार्ट में आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कैसे मार्क करेंगे, तो यहाँ पे अगर पीछे और भी इसके रेफरेंस लेने पड़ेंगे तभी आप मार्क यहाँ पे कर पाएंगे। तो एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे थोड़े से जोन से मैं उसको डिलीट कर देता हूँ, सो that आपको अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैं इसको भी एक बार डिलीट कर देता हूँ। तो यहाँ पर डिलीट करने के बाद यहाँ पे सिंपल वही सब स्टेप्स, छोटी-छोटी चीज़ें आपको फॉलो करेंगे तो आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस मार्क करने में बहुत ही आसानी होगा, ईजी होगा। यहाँ पे सेम देखिए वही है, अगर आप यहाँ से इस तरह से मार्क कर देते <clears throat> यहाँ पे लो समझ के, तो इस तरह से आप मार्क करोगे तो यहाँ पे आपका एक भी जो जोन है वो यहाँ पर टच नहीं हो रहा। सारा मार्केट यहाँ से इस तरह से आया, ऊपर चला गया, यहीं से चला गया। तो इसको एकदम यहाँ से मार्क करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है और ना ही आपको इस तरह से इतना आपको मोटा कर देने की ज़रूरत है। अगर आप बहुत ज़्यादा इसका विड्थ ही रख दोगे तो भी दिक्कत है, तो आपको ऐसे नॉर्मल विड्थ रखना है, इतना मैक्सिमम चलता है। उसके बाद इसको आप इस तरह से एडजस्ट करके देख सकते हो कि मैक्सिमम टचेस कहाँ पे है। अगर मैं इसको इस तरह से यहाँ पे कर देता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि मैक्सिमम टच यहाँ पे हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे मार्केट ने इस तरह सपोर्ट लिया, फिर सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया। अब ये लेवल्स मेरे अनुसार बिल्कुल परफेक्ट है और जब आगे जब भी मैं इसको एक्सटेंड करूँगा तो इस लेवल को मार्केट ज़रूर रिस्पेक्ट करेगा, जो कि आप यहाँ पे भी देख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे इस लेवल को एक्सटेंड किया, अब यहाँ पे देख सकते हैं ऑटोमेटिकली मार्केट यहाँ पे इसको रिस्पेक्ट कर रहा है। ऊपर सपोर्ट लिया, नीचे रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पे फिर से अभी आप आगे देखोगे तो यहाँ से रेजिस्टेंस लिया। तो इस तरह से मार्केट जो है आपके लेवल को रिस्पेक्ट करना चाहिए। तो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस इसी तरह से आपको बनाने हैं। कैसे बनाने हैं? सिंपल आपको इस तरह से आपको ढूंढना है कि जहाँ पे मैक्सिमम टच है उसको यहाँ पे कोशिश करना है टच करने की। अब ऐसा नहीं कि यहाँ पे विक थोड़ा सा ऊपर निकल गया तो आप इसको एक इस तरह से आप ड्रॉ कर देंगे। अगर इस तरह से आप ड्रॉ करेंगे तो ज़्यादा कोई यूज़फुल लेवल आपका नहीं होगा, या फिर आप बोल सकते हैं कि ज़्यादा यूज़फुल आपका रेजिस्टेंस नहीं होगा। तो मैक्सिमम टचेस को आप यहाँ पे ध्यान में रखेंगे, जैसे कि अभी परफेक्ट है, यहाँ पे भी टच है, यहाँ पे भी टच है। तो इस तरह से आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को फाइंड करना है अपने चार्ट पे। आगे भी आप इस तरह से आएंगे तो यहाँ पे चार्ट नहीं दिख रहा है। अब मान लीजिए ऐसा आपको चार्ट दिखाई देगा तो कैसे मार्क करेंगे? सिंपल यहाँ पे भी आपको उसी तरह छोटे-छोटे लेवल को ढूंढना है। जैसे कि यहाँ पे इस तरह से ये वाला एक स्विंग हो गया, फिर यहाँ पे एक स्विंग हो गया, ठीक है। तो इसको क्या करना है, किस तरह से ड्रॉ करके देखना है इस स्विंग से। अब देखिए इस स्विंग से जैसे मैंने ड्रॉ किया ऑटोमेटिकली पहले यहाँ पे क्या था, रेजिस्टेंस था, ब्रेकआउट होके सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पे ऑटोमेटिकली सपोर्ट ले रहा है। मतलब कि ये लेवल्स क्या है, बिल्कुल परफेक्ट है, सही जगह पे है। फिर इसको हम आगे भी एक्सटेंड करेंगे तो ये मार्केट ऑटोमेटिकली रिस्पेक्ट करेगा। ये देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे भी रिस्पेक्ट कर रहा है, ये देखिए यहाँ पे भी रेजिस्टेंस लिया, यहाँ रेजिस्टेंस लिया। तो इस तरह से जब आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस मार्क करेंगे तो डेफिनेटली आपका जो ट्रेड है वो सही होगा, सब कुछ सही होगा। अगर आप इस तरह से आप मार्क करते कि हाँ नहीं, यहाँ पे इस तरह से अलग तरीके से आप मार्क करने की कोशिश करोगे तो फिर यहाँ पे दिक्कत हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे मैक्सिमम टचेस का ध्यान आप नहीं रखेंगे, मान लीजिए सिंगल आप, अब मान लीजिए यहाँ पे सिंगल ही है तो आप इस तरह से मार्क कर सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ से इस तरह से यहाँ पे भी रहेगा, यहाँ पे भी रहेगा, तो कोशिश करना है कि थोड़ा सा जो मैक्सिमम टच हो रहा हो तो उसको टच करने की कोशिश करना है, तो वो लेवल ज़्यादा बेस्ट रहेगा।